Hello friends, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि अगर आप एक घर बना रहे हैं या बनाने की सोच रहे हैं तो आपको शुरुआती स्टेज यानी Foundation में क्या गलती नहीं करनी है। जैसे दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि ये घर बन रहा है और यहाँ पर Foundation में ही गलती कर दी है। वो गलती क्या है आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा ताकि आप उसको आसानी से समझ सकें और जब भी कभी आप अपना घर बनाएं तो Foundation में इस तरह की गलती तो बिल्कुल ना करें। सो प्लीज़ वीडियो का पूरा एंड तक देखना। जैसे दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि ये Column की Foundation है और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जाल रखा है और जाल के नीचे आप देखेंगे कि इसमें किसी भी तरह की कोई PCC नहीं की गई है, जो कि बिल्कुल ही गलत है। दोस्तों आप जब भी कभी Foundation excavation करते हैं, चाहे आप कितनी भी गहरी करें, उसमें आपको PCC करना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होता है कि हमारे जो Foundation है या footing है उसमें हमारा एक बेस तैयार हो जाता है जिस पे हम अपनी Column की footing रेस्ट कराते हैं और हमारी सारी ज़मीन का अंडुलेशन जितना भी उबड़ खाबड़ रहता है वो प्लेन हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह पहली चीज़ आप ध्यान रखें, PCC आपको करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों आप दूसरी चीज़ आप देखेंगे कि यहाँ जो Column खड़ा कर किया गया है वो इसमें जाल के साथ ही खड़ा कर दिया है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि सही तरीका क्या होता है। सही तरीका हमारा ये होता है किसी भी Foundation को तैयार करने का, सबसे पहले हमें उसमें PCC करनी होती है, जितनी भी आपको गहरी Foundation रखनी है। उसके बाद दोस्तों हमें हमें अपने Column का लेआउट उतारना होता है Foundation PCC पे ही, जैसे आप फोटो में देख पा रहे हैं। इससे हमारा एक मार्क मार्किंग हो जाती है और उसके बाद हम अपना Column खड़ा कर कर इसको कास्ट करते हैं, इसकी footing को, जैसे आप फोटो में देख पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे इस तरह कुछ नहीं किया गया है। तो दोस्तों इस तरह आप बिल्कुल ना करें, ये एक जल्दबाजी का काम है जो बिल्कुल ठीक नहीं है। दोस्तों आप जैसे जानते ही हैं कि हमारे घर में सबसे जो मेन चीज़ रहती है वो होती है Foundation. दोस्तों अगर नींव ही अच्छी नहीं होगी, Foundation ही अच्छी नहीं होगी, तो दोस्तों हमारे घर का क्या फ़ायदा। तो इस तरह आप Foundation में तो बिल्कुल गलती ना करें। और दोस्तों अगर आपको फाउंडेस-, Foundation Work से रिलेटेड और भी जानकारी चाहिए तो मैंने चैनल पर प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें काफ़ी सारी वीडियो अपलोड है। तो Foundation Work में क्या गलती नहीं करनी चाहिए, किस तरीके से PCC करनी चाहिए, तो वहाँ आप जाके देख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट में टाइप कर देना, या दोस्तों आप मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। और दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो जाल बनाया गया है या Column खड़ा करा गया है वो, वो भी जाल इतना मजबूती नहीं है, तो इस तरह जाल बिल्कुल ना बनाएं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी तो वीडियो लाइक करें, चैनल subscribe नहीं किया तो subscribe करें। Thanks for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।